नित्यानन्द रायद भार्तिय जन्ता पार्टी मिनिस्टर स्टेट फॉर होम इस आलसो ना जॉइनिंगा सा शुक्रिया इंडिया तुड़े आज तक के साथ जुड़ने के लिए नित्यानन्द रायद पूछना चाहूंगी आप कैसे देखते हैं सर इन डेवेलप्मेंट्स क आपोसेशन साथ आ रही हैं उनका ये कहना है कि जुड़के युनाइट होके वो बीजेपी सरकार को इस बार दोहजार चौबिस में फाइट देगी माने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी की लोग प्रियतार उनके काम से महागटवंदर और विपक के नेता घवरा कर एक जूट होने की कोशिश कर रहे हैं नेता मंच पे एक जूट होने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन माने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को 2024 में फिर से भारी बहुमत से परधान मंत्री बनाने के लिए देश की जनता एक जूट हो चुकी है एक तरफ मोदी जी के लिए देश की जनता एक जूट है और दूसरी तरफ महागटवंदन के लोग भरस्ता चार में लिप्त लोग परिवारवाद को बढ़ावाद देने वाले लोग विकास पिरोधी लोग देश में गड़िवी बढ़ाने वाले लोग एक जूट होड़ा है जनता देख रही है उनके एक जूटता करना कोई मतलब है उनके पास न कोई निता है न कोई निती है आपको ये नहीं लगता कि अगर opposition साथ आ जाए तो आपको fight दे सकती है, बीजेपी को fight दे सकती है आठ साल हो गए हैं बीजेपी सरकार को NDA को सेंटर में और anti-incumbency का भी एक factor रहता ही है देखिए बोट जनता देती है, सरकार जनता के मतों से बनती है और जनता नरेंदर मोधी जी के नतरुत में फिर से परधान मंतरी बनाने के लिए एक जूट है सारे नेता एक जूट होकर अगर बोट डाले तो एक विधान सवा तो कोई जीती नहीं सकता है और यहां देश की सरकार बनाने के लिए देश के हित के लिए जनता एक जूट है इसलिए जनता की एक जूटता और नेता में विश्वास बड़ा महत रखता है लूप तंतर में तो जनता का विश्वास नरेंदर मोधी जी पर है विपक्स के सारे लोग किसी रूप में सत्ता में आ चुके हैं जनता के बीच विश्वास हो चुके हैं इसलिए जनता जहां विश्वास कर देगी उसी को सफलता मिलेगी और जनता की विश्वास मोधी जी पर है देश बास्यों के मन में नरेंदर मोधी जी है और नरेंदर प्रवाब नहीं है उनके एक जो ठोने से उनको प्रवाब नहीं है प्रवाब नहीं है